एक्सिडेंट के पाद पंथ ने पहली पार पकड़ा बल्ला और ऐसा चक्का की घड़ी से टकराई गेन रिशब पंथ तेजी से ठीक हो रहे हैं उन्होंने विकेट कीपिंग और बेटिंग भी शुरू कर दी है पंथ दीरे दीरे अपने स्टाइल में लोटते नजर आये हाली में उन्होंने एक प्रैक्टिस मैच में शांदार चक्का लगाया बारती विकेट कीपर बल्लेबाश ने अपनी कलाई का अच्छा इस्तेमाल करते वे ऐसा चक्का मारा की गेन सीधे चथ पर गई वहाँ जहां घड़ी का कंबा भी था पंथ को इस अंदाज में देखकर फैंस काफी खुश है कुछ महीने पहले वे बेसा की किसाहरे चल रहे थी लेकिन कुछी महीनों में उनकी रिकवरी इतनी तेजी से हुई कि वे बेसा की छोड़ कर मैदान में उतर गए पंत ने विकेट किपिंग भी शुरू कर दी है प्रैक्टिस मैच में पंत आगे बढ़कर शौट खेलते दिखी वह पिछले साल के अंत में एक सड़क दुरगटना का शिकार हो गए थे इस हाथसे में वह बालबाल बच गए लेकिन गंबी रूप से खायल हो गए उनके गुपने की सरचरी भी हुई थी वह एन सीए में पुरनवास में थे जहां उन्होंने तेजी से सुधार किया उनकी बल्लेबाजी का जो वीडियो वाइरल हो रहा है उसे देखकर लग रहा है कि वह टीम इंडिया में वापसी के लिए काफी उचसक है पंत मैच फिटनेस के करीब है इस साल पंत के लिए वापसी करना मुश्किल लग रहा है कई मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक है अगले साल वापसी करेंगे और इंग्लियन के खिलाब सीरीज में वापसी कर सकते हैं जो जनवरी में खेली जाएगी अभ्यास मैचों में उनकी फुट वर्क को देखकर ऐसा लगता है कि उनके गुटने की जिस टांग की सरजरी हुई थी वह काफी हद तक ठीक हो गई है और मैच फिटनेस के काफी करीब है पंत ने अपनी जान दी दी मैच फिटनेस पाने के लिए पंत ने कड़ी मैनत की हाथसे के बाद उनकी जो हालत हुई उसके बाद माना जा रहा था कि उन्हें हाथ में बढला ठामने में वक्त लगए गा लेकिन पंत ने अपने जज़बे से नामुनकिंग को भी मुनकिंग कर दिकाया दोस्तो वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर करें चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धरने वाद दोस्तो